नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की हाइड्रो क्लोरोथाइजाइड टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है हाइड्रो क्लोरोथाइजाइड टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और हाइड्रो क्लोरो टैबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी discuss करेंगे कि hydrochlorothighide tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन conditions में hydrochlorothighide tablet को लेना recommended नहीं होता है। hydrochlorothighide tablet का उपयोग blood pressure को कम करने के लिए और शरीर में सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वजह से लखवा लगने का, दिल का दौरा पढ़ने का और kidney खराब होने की समस्याय होने का जोखिम अधिक हो जाता है। शरीर में liver, kidney और दिल से संबंधित बीमारिया होने की वजह से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर hydrochlorothighide tablet को लेने की सला दे सकते हैं। hydrochlorothighide tablet diuretic drug class की दवा है। diuretic दवाईयां शरीर से extra fluid को बाहर निकालती है। hydrochlorothighide tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है। इसलिए डॉक्तर hydrochlorothighide tablet को उन लोगों को भी लेने की सला दे सकते हैं। जिन व्यक्तियों को कोई kidney से संबंधित समस्या है। या जिन लोगों की kidney अच्छी तरह से काम नहीं करती है। अब हम discuss करेंगे की hydrochlorothighide tablet को कैसे लेना recommended होता है। hydrochlorothighide tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर hydrochlorothighide tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं। hydrochlorothighide tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको hydrochlorothighide tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सला के बिना hydrochlorothighide tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की hydrochlorothighide tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में hydrochlorothighide tablet की वज़से कोई serious side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में hydrochlorothighide tablet की वज़से चक्कर आ सकते हैं। सिरदर्ध हो सकता है। कानों में कुछ बजने की आवाज आना और आखों में धुंदलापन हो सकता है। इसके अलावा hydrochlorothighide tablet की वज़से नीन अधिक आना, पेट में बेचैनी, दस्त और शरीर में कमजोरी हो सकती है। hydrochlorothighide tablet की वज़से शरीर में पानी की कमी हो सकती है। और शरीर में electrolytes का संतुलन बिगर सकता है। electrolytes जैसे sodium, potassium और calcium का संतुलन बिगर सकता है। अगर आपको hydrochlorothighide tablet को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मासपेशियों में एठन, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और मुँ में सुखापन होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। Hydrochlorothighide tablet की वज़े से शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि Hydrochlorothighide tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में Hydrochlorothighide tablet को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। Hydrochlorothighide tablet को शाम के चार बजे के बाद लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। क्योंकि Hydrochlorothighide tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है। अगर आप Hydrochlorothighide tablet को शाम के समय लेते हैं, तो आपको रात के समय बार-बार पेशाब के लिए जाना पर सकता है। लेकिन अगर आपके डॉक्तर ने Hydrochlorothighide tablet को शाम को लेने की सला दी है, तो आप Hydrochlorothighide tablet को शाम के समय ले सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है, या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने की वज़ह से पेशाब कमा रहा है, ऐसे व्यक्तियों के लिए Hydrochlorothighide tablet का सेवन करना recommended नहीं है, और ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर की सला के बिना Hydrochlorothighide tablet को न नहीं, प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Hydrochlorothighide tablet का सेवन करना recommended नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Hydrochlorothighide tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए, और डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को हाइड्रो क्लोरो थाइजाइड टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका हाइड्रो क्लोरो थाइजाइड टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।